मधुबनी जिला परिषद सदस्य और अध्यक्ष का एक वर्ष पूरा हुआ। जिला परिषद अध्यक्ष के एक साल पूर्ण होने पर वार्षिक समारोह मनाया गया। मधुबनी में विगत वर्ष जिला परिषद अध्यक्ष पद पर बिंदु गुलाब यादव निर्वाचित हुई थी। वार्षिक महोत्सव के आयोजन पर अध्यक्ष ने सभी जिला परिषद सदस्यों को मिथिला की परंपरागत सम्मान पाग दोपटा से सम्मानित किया। सदस्यों को उपहार स्वरूप ट्रॉली बैग, कपड़ा आदि दिया गया। जिला परिषद द्वारा पहली बार आयोजित सम्मान समारोह की लोगों ने सराहना की। इस अवसर पर सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। बहरहाल अधिकांश जिला पार्षद इस आयोजन में शामिल होकर एकजुटता का परिचय दिया। अध्यक्ष बिंदु गुलाब यादव ने कहा, एकजुटता से ही विकास संभव है और सबों के प्रयास से जिला का चहुमुखी विकास किया जा रहा है। अध्यक्ष ने जिला परिषद द्वारा एक वर्ष में किए गए कार्यों का उल्लेख किया।
एक साल हम लोग का बीता है, मजबूती से हम लोग पूरी आशा इरादा जितना मजबूत रखे थे काम करने का, धरातल पे भी उतना ही है। दिखाई देने में थोड़ा सा समय लगेगा मुझे पता है, लेकिन साल का पहला छह महीना हम सब लोग नए थे, हम सब लोग को सेटल होने में ऊपर से काफी सारी योजनाएं और गाइडलाइंस नहीं आई थी, पेमेंट सिस्टम नया था, इस वजह से चीजें थोड़ी सी स्ट्रीमलाइन।